राम राम विशय बेशबद हाथ काट करेखा दूगा अगर य Susie stuff अगर यह नाम समझा जाये तो कितने दिक्त गोगी पता है प्टा किर राम समझा जाये तो भई राम राम तो कहलोगे पर राम सा दुकबी से ना होगा पहली चुनोती है होगी कि मर्यादा में रहना होगा और मर्यादा में रहना मतलब कुछ खास नहीं कर जाना है बस त्याक को गले लगाना है और हम कर ज़गाना है अब अपने राम ललाय के खातर इतना नगर पाओगे और शब्री का जूठा खाओगे तो पुर्शोतम कहलाओगे कामक्रोच से भीतर रहकर तुमको शीतल बनना होगा बुद्ध भी जिसके च्छा में बैठ है ऐसा पीपर बनना होगा बनना होगा ये सब वह भी शुन्य में रहकर प्यारे तब ही तुमको पता चलेगा थे कितने अद्भूत राम होगा तो सबको राम पता ही होगा घर के बड़ों ने बताया होगा तो बताओ तो बताओ अरे पता है तुमको क्या है राम यहाँ धनुष तरकश में बाट या बनमजिनोंने किया गुजराया कैसे रामण मारा लोगों के नाम जपों में पहले साब नहीं इस घबदस्ति जैश्री राम में सब कुछ है बस राम नहीं पलपल हसना भी है पलपल रोना भी है राम सब कुछ पाना भी है और पाकर खोना भी है किर मुढ्क सब हुख पुत jus जो अपनी जीत का हर्शों रावन की मौत पे रोए हो शुजी जिनकी सेवा खातिर मारूत रूप में आ जाए शेश नाक खुल लक्ष में बिनकर जिनके रक्षक हो जाए और तुम लोग काम क्रोध छलकप अहुंकार सीने से लगा के सो जाओगे तो कैसे भक्त बनोगे उनके कैसे राम समझपा होगे अगोर क्या है पता नहीं और शिव जी का वर्दान चाहिए ब्रह्मा चरेकन इल्मन नहीं और इन भक्त स्वरू भनमान चाहिए भगवा क्या है क्या ही पता पर लहराना सबको होता है भगवा क्या है वही जाने जो भगवा ओड है सोता है राम समल्ला राम समल्ला राम समल्ला है ना तुमको निश्टित मंदर जाना होगा उससे पहले भीतर जासंग अपने राम को लाना होगा अवधपुरी का उत्सव था, सबने खूब मनाया, कोई कसर नहीं छोड़ा, क्योंकि मेरे राम आये है, जैसी आराम, और हाँ, अमे भी आयोध्याना, मैं सनातन धर्म की योध्धा, आध्याबार चाड़े जो, भारत संतों की भूमी है, इसलिए तो कहते हैं, कि भारत जमीन क टुकडा नहीं, भारत जमीन का टुकडा नहीं, जीता जाकता राष्ट्य पुरुष है, हिमाले मस्तक है, गौरी शंकर शिखा है, कश्मीर किरट है, पंजाब और बंगाल दो विशाल कंदे है, बिंध्याचल कटी है, नर्मदा करगनी है, पुर्वी और प्रश्टिमी घा यहां वंदन की भूमी है, अभी नंदन की भूमी है, यहां वंदन की भूमी है, अभी नंदन की भूमी है, इसका कंकर कंकर शंकर है, इसका बिंदू बिंदू गंगा चल है, हम जीएंगे तो इसके लिए, मरेंगे तो इसके लिए, और मरने के बाद भी, यदि गंगा में हुई हमारी अस्तियों को जएदि कोई काम लगा कर सुनेगा तो एक ही आवा सुनाए देगी भारत मता की जय भारत मता की जय